नमस्ते आप सबको, मैं हूं Jyoti just another girl. Thank you so much for stopping by. और आज के वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं how to use kojic acid serum correctly. Kojic acid serum को यूज करने का सही तरीका, उसे कैसे यूज करना चाहिए, कैसे नहीं यूज करना चाहिए। क्योंकि अगर आप मेरे रेगुलर व्यूअर होंगे तो आपको पता होगा कि kojic acid as an ingredient मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है एंड इसने मेरी बहुत हेल्प करी है। प्रेगनेंसी के बाद मुझे इतने बुरे एक्ने हुए थे, इतने बुरे पिंपल्स हुए थे कि मुझे मेरी लाइफ में कभी नहीं हुए थे। और उसके जो मार्क्स रह गए थे ना, kojic acid ने उनको लाइटन करने में बहुत ज्यादा मेरी हेल्प करी। इवन अभी भी मैं बहुत ही रेगुलरली kojic acid serum को यूज करती हूँ। आज भी मैं वही रूटीन फॉलो करने वाली हूँ। सो I thought कि मैं मतलब मेरा skincare routine भी करूंगी और आप सबके साथ शेयर भी करूंगी kojic acid serum को यूज करने का सही तरीका। तो मैं <coughs> सॉरी, तो मैं बाहर गई थी डिनर पे, डिनर से आई हूँ, तो जो थोड़ा बहुत सा मेकअप है पहले मैं इसको मेरे फेस से रिमूव कर लेती हूँ। तो बस क्लेंजिंग बाम लगाऊंगी, मेकअप को रिमूव करूंगी, उसके बाद पहले फेस को वॉश कर लूंगी। तो kojic acid बेसिकली क्या करता है वो मैं आपको फटाफट से बता देती हूँ। तो kojic acid hyper pigmentation, acne pimple के मार्क्स, dark spots, melasma, इन सबको रिड्यूस करने के लिए एक बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट है, क्योंकि ये मेलानिन प्रोडक्शन को इनहिबिट करता है। मेलानिन की वजह से ही ये जो dark spots होते हैं, pigmentation होती है, ये होती है। तो मेलानिन प्रोडक्शन को इनहिबिट करता है, जिसकी वजह से pigmentation, dark spots, मार्क्स में बहुत हद तक कमी आती है, स्किन को ये इवन टोन करता है। तो इसीलिए ये इंग्रेडिएंट मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि मेरी एक्ने पिंपल प्रोन स्किन है एंड इधर उधर महीने में थोड़े बहुत एक दो पिंपल्स निकलते रहते हैं, उनके मार्क्स रहते हैं, उन्हें कम करने में काफी हेल्प करता है। साथ ही साथ में अगर थोड़ा बहुत sun tan वगैरह भी हो गया तो उसको रिड्यूस करने के लिए भी काफी ज्यादा ये अच्छा है। बाकी अगर मैं आपको टाइम लाइन के हिसाब से बताऊं, it's been more than two years जब से मैंने kojic acid serum को मेरे skincare routine में इनकॉर्पोरेट किया है और मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। तो सबसे पहले मैं मेकअप को रिमूव करूंगी और फेस को वॉश कर लूंगी। फेस को वॉश करने के लिए मैं kojic acid फेस वॉश है the derma को का kojic acid फेस वॉश, इसी को मैं यूज करूंगी। जब भी मैं ये kojic acid वाला रूटीन फॉलो करती हूँ ना, तो मैं यही वाला फेस वॉश यूज करती हूँ। इस फेस वॉश में वन परसेंट ऑफ kojic acid का यूज करा गया, जो कि मैंने आपको बताया ही कि उसके क्या Benefits होते हैं। उसके अलावा इसमें <coughs> सॉरी <coughs> मुझे कोल्ड एंड कफ है, उसके अलावा इसमें वन परसेंट ऑफ नायसिनामाइड का भी यूज करा गया है। नायसिनामाइड स्किन के बैरियर को स्ट्रेंथन करने का बहुत अच्छा काम करता है, साथ ही साथ में अगेन बहुत अच्छा इंग्रेडिएंट है dark spots को फेड करने के लिए। और उसके साथ ही साथ इसमें अल्फा आर्बुटिन का यूज करा गया है और अल्फा आर्बुटिन भी dark spots और pigmentation को फेड करने में, रिड्यूस करने के लिए एक बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है। तो सबसे पहले मैं ये फेस वॉश यूज करूंगी। ये एक थिक सा फेस वॉश है एंड काफी जेंटल है, तो ये चीज मुझे इसकी अच्छी लगती है कि काफी जेंटल है, पी साइज क्वांटिटी से भी कम ही लगता है और फेस को अच्छे से क्लीन कर देता है। जेंटल है तो मतलब इसको यूज करने के बाद स्किन बिल्कुल भी ड्राई ड्राई सी फील नहीं होती। ओके, तो यहाँ पे मैंने मेरे फेस को वॉश कर लिया है the derma को के इस kojic acid फेस वॉश से। बाय द वे ये फेस वॉश फ्रेग्रेंस फ्री भी है, तो अगर आपकी स्किन फ्रेग्रेंस से इरिटेट होती है तो आप ये फेस वॉश ट्राई कर सकते हो। इसमें कोई भी फ्रेग्रेंस नहीं, इनफैक्ट the derma को के किसी भी प्रोडक्ट में कोई भी फ्रेग्रेंस का यूज नहीं किया जाता है। तो जब तक मेरा जो फेस है ये ड्राई हो रहा है तब तक मैं कुछ बेसिक से स्टेप्स के बारे में बात करूंगी जो कि kojic acid serum को यूज करने के टाइम पे ध्यान में रखना है। तो सबसे पहली चीज की चाहे आपकी कोई भी स्किन टाइप हो, सेंसिटिव हो या ना हो, हमेशा पैच टेस्ट करें। Not just for kojic acid, कोई भी आप एक्टिव यूज करने जा रहे हो हमेशा एक पैच टेस्ट करिए। पैच टेस्ट के लिए आप चाहे तो आपके आर्म पे आप थोड़ा सा जो भी प्रोडक्ट है उसको अप्लाई कर लीजिए, या फिर आप चाहे तो नेक पे यहाँ पे बैक में आप थोड़ा सा प्रोडक्ट लेके अप्लाई कर लीजिए और 24 घंटे तक उसको ऑब्जर्व करिए कि वहां पे मतलब क्या हो रहा है, आपको सूट कर रहा है नहीं कर रहा है, आपको कोई रैश, इरिटेशन, रेडनेस कुछ हो रही है कि नहीं हो रही है। अगर आपको सूट कर रहा है तो आप डेफिनेटली उसको यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं। दूसरी चीज कि हमेशा सीरम को आप 2 से 3 बार वीक में यूज करना स्टार्ट करिए। ऐसा नहीं है कि आप पहली बार यूज करने जा रहे हो तो आप डेली यूज करना स्टार्ट कर दो। ऑलवेज स्टार्ट में 2 टू 3 टाइम्स अ वीक, और वो भी सिर्फ और सिर्फ आपके नाइट टाइम रूटीन में यूज करना स्टार्ट करिए। पहले आप 2 से 3 हफ्ते शुरू के हफ्ते में 2 बार इसको यूज करिए सिर्फ आपके नाइट टाइम रूटीन में, और आप 2-3 हफ्ते तक ऑब्जर्व करिए। अगर आपको फिर सूट करता है तो जैसा प्रोडक्ट पे लिखा है, जैसे कि यहाँ पे ब्रांड ने ये जो मैं बाय the way मैं जो kojic acid use serum use करती हूँ ये the derma को का kojic acid serum है, इसमें 2% ऑफ kojic acid का यूज करा गया और यहाँ पे ब्रांड ने मेंशन किया है कि आप इसको एवरीडे यूज कर सकते हो। तो पहले आप 2 से 3 हफ्ते हफ्ते में सिर्फ और सिर्फ 2 बार यूज करिए आपके नाइट टाइम रूटीन में। अगर आपको सूट कर रहा है 2 से 3 हफ्ते बाद आप ऑब्जर्व करो तब तक, तो फिर उसके बाद आप मूव ऑन कर सकते हो, डेली यूज कर सकते हो, फ्रीक्वेंसी को बढ़ा सकते हो। और ये जो डर्माको का सीरम है हमेशा स्टार्ट करिए लोअर कॉन्सेंट्रेशन से, कभी भी ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन के लिए मत जाए, 1 से 2% बहुत है। और ये जो डर्माको का सीरम है इसमें 2% ऑफ kojic acid का यूज करा गया है। इसको अगर आप बिगिनर है तो आराम से इससे स्टार्ट कर सकते हैं। उसके अलावा मैं बता देती हूँ कि इस सीरम में 1% ऑफ अल्फा आर्बुटिन का यूज करा गया, जो कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि अल्फा आर्बुटिन भी dark spots को कम करने का बहुत अच्छा काम करता है। साथ ही साथ में इसमें नायासिनामाइड का भी यूज करा गया और उसका क्या बेनिफिट है वो भी मैंने इसमें बताया। तो ये जो तीनों चीज का इसमें ब्लेंड है ना, kojic acid, alpha arbutin and niacinamide, ये तीनों मिलके एक बहुत ही अच्छा कह लीजिए कॉम्बिनेशन बनाते हैं hyper pigmentation, dark spots, melasma, इन सारी जो स्किन कंडीशंस है इनको ट्रीट करने का। तो kojic acid serum लगाने के पहले आपने फेस को अच्छे से वॉश कर लिया, क्लीन कर लिया और उसके बाद आप फेस को अच्छे से ड्राई होने दीजिए। kojic acid serum को आपको डैम्प स्किन पे नहीं अप्लाई करना है, फेस को पहले अच्छे से ड्राई हो जाने दीजिए। उसके बाद सीरम की आपको सिर्फ और सिर्फ 2 से 3 ड्रॉप्स लेनी है, उससे ज्यादा नहीं लेना है।
दो से तीन ड्रॉप्स बहुत है। एंड बहुत ही मतलब हल्के से जेंटली मसाज कर लीजिए। अपने आई एरिया को अवॉइड करिए। आई एरिया के आसपास जो आपका अंडर आई एरिया है, आई लिड्स है, यहाँ पे सीरम को नहीं अप्लाई करना है, अपने आई एरिया को अवॉइड करना है। तो देखा आपने कि मैंने सीरम की सिर्फ दो से तीन ड्रॉप्स लगाई और ये सीरम बहुत ही ज्यादा लाइट वेट है, बिल्कुल भी नॉन स्टिकी नहीं, it's just like water. मैंने जैसे स्किन में लगाया, हल्का सा बस टैप टैप किया और ये मेरे स्किन में एकदम अच्छे से अब्जॉर्ब हो गया है। कुछ भी नहीं लग रहा है कि मैंने कुछ लगाया है अभी, मतलब मेरे फेस के ऊपर बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, पता भी नहीं चलता कि फेस पे कुछ अप्लाई किया हुआ। ओके, तो आप चाहो तो आप सीरम को पूरे फेस पे अप्लाई कर सकते हो, या फिर जो आपके फेस पे जो कंसर्न एरिया है, जैसे जहां पे pigmentation है, hyper pigmentation है, dark spots है, melasma है, जो एरिया को आप टारगेट करो सिर्फ वहां पे भी एक पतली सी लेयर लगा के छोड़ सकते हो। अब सीरम अप्लाई कर लिया, अब इसको पहले कंप्लीटली स्किन में अब्जॉर्ब होने देंगे। दो से तीन मिनट का समय दीजिए ताकि सीरम अच्छे से स्किन में अब्जॉर्ब हो जाए। और उसके बाद जो आपका नेक्स्ट स्टेप है मॉइस्चराइजर का, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है, स्किन को मॉइस्चराइज करना ही करना है, बिल्कुल भी नहीं भूलना है। एंड जैसा मैंने बताया कि night time skin care routine से स्टार्ट करना है kojic acid serum को यूज करना, लेकिन अगर आप यूज कर रहे हो kojic acid या फिर कोई भी एक्टिव यूज कर रहे हो या कोई भी एक्टिव नहीं भी यूज कर रहे हो, मतलब आपको पता ही होगा, बहुत बार बता चुकी हूँ, मैं ही नहीं बहुत लोग बताते हैं कि सनस्क्रीन तो यूज करना ही करना है। तो आप kojic acid serum को नाइट में लगा रहे हो बिल्कुल, लेकिन मॉर्निंग skincare routine में आपको सनस्क्रीन अप्लाई करनी ही करनी है, क्योंकि ये जो एक्टिव्स होते हैं ये कई बार हमारे स्किन को सेंसिटिव बना देते हैं टुवर्ड्स सन, तो उससे हमारे स्किन को कोई नुकसान ना पहुंचे उसके लिए सनस्क्रीन जरूर अप्लाई करना। और हमेशा मेरा favourite sunscreen, you guys know TheDermaCo का हाइलुरोनिक सनस्क्रीन एक्वा जेल वाला, वन परसेंट हाइलुरोनिक एसिड इसमें यूज करा गया है, जो कि स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करता है। साथ ही साथ में विटामिन ई है जो कि स्किन को प्रोटेक्ट एंड मॉइस्चराइज करता है। ये S P F fifty P A four times plus rating वाला सनस्क्रीन है, मतलब कि एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन है, यूवीए यूवीबी दोनों रेस स्किन को प्रोटेक्ट करेगा। जब भी सनस्क्रीन ले हमेशा देखें कि वो एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम सनस्क्रीन ही होनी चाहिए। और ये सनस्क्रीन का जो टेक्सचर है it is so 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 light weight, इतना फास्ट अब्जॉर्बिंग है, एकदम स्किन को हाइड्रेट करता है, कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ता है, एकदम it just blends like water. मेरा फेवरेट सनस्क्रीन है, बहुत ही प्यारी सी ड्यूई फिनिश देता है स्किन को। एंड कोई भी आपके स्किन टाइप हो आप इसको आराम से यूज कर सकते हो, फ्रेग्रेंस फ्री भी है। कई बार बता चुकी हूँ इस सनस्क्रीन के बारे में, मतलब जब भी सनस्क्रीन की बात होती है तो मैं इस सनस्क्रीन को हमेशा इंक्लूड करती ही करती हूँ। It is one of my favourite sunscreen. तो ये सनस्क्रीन यूवीए यूवीबी रेस के अलावा हमारे स्किन को ब्लू लाइट प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करती है, मतलब जो रेज हमारे गैजेट से निकलती है उनसे भी हमारी स्किन को प्रोटेक्ट करती है, तो ये एक एडेड बेनिफिट है। तो ये तो हो गए कुछ स्टेप्स जो कि आपको kojic acid serum अप्लाई करते समय ध्यान में रखने हैं। अब कई लोगों का ये भी सवाल होता है कि इसको हम किसके साथ पेयर कर सकते हैं, किसके साथ नहीं कर सकते। तो देखिए, मेरा ये कहना है कि कभी भी बहुत ज्यादा एक्टिव्स को एक साथ यूज करिए ही मत, क्योंकि कई बार हमारी स्किन सेंसिटिव होती है, हमें नहीं समझ में आता है, कई बार हमें रिएक्शन हो जाता है, इरिटेशन, रेडनेस, बम्प्स वगैरह आ जाते हैं। तो जब भी आप कोई नई चीज स्टार्ट कर रहे हो, always keep your routine simple. आपको बहुत ज्यादा एक्टिव उसके साथ यूज करना नहीं। इसमें जैसे ऑलरेडी अल्फा आर्बुटिन, नाइसिनामाइड ये सब दिया हुआ है जो कि स्किन को इवन टोन देंगे, स्किन को ब्राइटन करेंगे, ओवरऑल आपके टोन को इवन बनाएंगे, melasma, dark spots, pigmentation, hyper pigmentation जैसी प्रॉब्लम्स को रिड्यूस करेंगे। तो ऑलरेडी इसमें जो ब्लेंड है इंग्रेडिएंट्स का वो काफी अच्छा है। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगी, जैसे अभी जब मैं ये रूटीन kojic acid वाला फॉलो करती हूँ, फेस को वॉश किया, सीरम अप्लाई किया, मॉइस्चराइजर अप्लाई किया, दैट्स इट। अगर मॉर्निंग में, क्योंकि मुझे मैं काफी टाइम से यूज कर रही हूँ तो मैं कभी कभी मॉर्निंग में भी यूज कर लेती हूँ, तो सनस्क्रीन को अप्लाई कर लिया। मैं बहुत ज्यादा एक्टिव्स को एक साथ यूज नहीं करती हूँ, बट इन केस अगर आप जानना चाहते हैं कि इसे किसके साथ पेयर कर सकते हैं, किसके साथ नहीं कर सकते, तो अकॉर्डिंग टू डर्मेटोलॉजिस्ट आप kojic acid को नाइसिनामाइड के साथ यूज कर ही सकते हो। इसमें ऑलरेडी नाइसिनामाइड है तो अलग से नाइसिनामाइड आपको यूज करने की जरूरत नहीं है। kojic acid के साथ आप विटामिन सी भी यूज कर सकते हो। विटामिन सी और kojic acid मिलके ओवरऑल स्किन को ब्राइटन अप करने का बहुत अच्छा काम करते हैं और कोलेजन प्रोडक्शन को भी इंक्रीज करने का काम करते हैं। उसके अलावा इसको आप रेटिनॉल के साथ या फिर सैलिसिलिक एसिड के साथ तो बिल्कुल भी पेयर मत करिए, आपकी स्किन की सेंसिटिविटी को बढ़ा सकते हैं और फायदे की जगह आपको नुकसान हो सकता है। तो रेटिनॉल एंड सैलिसिलिक एसिड के साथ आप इसको पेयर ना करें। इसको आप जो माइल्ड ए एच एज होते हैं उनके साथ पेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये हल्का एक्सफोलिएशन प्रोवाइड करेगा आपकी स्किन को। बट अगेन जैसा मैंने कहा कि कई बार बहुत सारी स्किन को ये सूट करता है कॉम्बिनेशन, कई बार नहीं करता है। तो always keep your routine simple, एक साथ बहुत ज्यादा एक्टिव्स का इस्तेमाल ना करें। सो यार ये था आज का वीडियो। आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने शेयर करी आपके कुछ डाउट्स को जरूर क्लियर किया होगा। बाय द वे मैं आपको बता दूं कि इन प्रोडक्ट्स को आप the derma co की वेबसाइट से खरीद सकते हो और आप डर्माको की वेबसाइट पर मेरा कूपन कोड यूज करोगे तो आपको डर्माको के किसी भी प्रोडक्ट पे, इन प्रोडक्ट्स पे ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिल जाएगा। मेरा कूपन कोड मैंने स्क्रीन पर मेंशन कर दिया है और आप इन्हें the derma co की वेबसाइट के अलावा Amazon, Nykaa, Purplle, Flipkart से भी परचेज कर सकते हो। तो जो भी परचेज के लिंक है एंड मेरा कूपन कोड है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। बता दूं आपको that the Dermaco has empowered fifteen thousand plus student under their young scientist initiative. और वो कैसे, जब भी, भी हम उनकी वेबसाइट से कुछ बाय करते हैं तो हमारे ऑर्डर को वो लिंक करते हैं एक चाइल्ड से, जिसे वो हेल्प करते हैं एजुकेट करने में along with Bhumi, and I think it's a great initiative. So yeah ये था आज का वीडियो। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून, टेक केयर और नमस्ते।